नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। दोस्तों मैं करुणा आज अपनी इस वीडियो में लेकर के आई हूँ class 11th painting fine art subject का चैप्टर नंबर 5 सिंधुघाटी की कला। बेटा इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई है जिसके अंदर मैंने प्रागैतिहासिक कालीन शिला चित्र को डिस्क्राइब किया है चैप्टर को और उसके क्वेश्चन एंड आंसर्स को कराया है। अगर आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शंस में लिंक डाल दूंगी, आप वहां से उस वीडियो को देख सकते हैं। और अब हम शुरू करने जाएंगे हमारा नेक्स्ट चैप्टर सिंधुघाटी की कला। उससे पहले बेटा अगर आप शिक्षा प्रवाह पर पहली बार आए हैं, आपने अभी तक शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको आपके चैप्टर के क्वेश्चन आंसर, डिस्क्रिप्शन नोट्स, इसके अलावा model test paper, CBSE paper और उनका सॉल्यूशन यहाँ पर मिल सके। तो चैप्टर शुरू करते हैं बेटा। चैप्टर का नाम है सिंधुघाटी की कला। इस चैप्टर को बेटा थोड़ा सा आपने मतलब सिंधु घाटी के बारे में आपने थोड़ा सा अपना एट्थ नाइन्थ टेंथ एसएसटी की हिस्ट्री बुक में पढ़ा होगा हड़प्पा सभ्यता के नाम से। तो बेटा हड़प्पा सभ्यता को ही सिंधु घाटी सभ्यता भी बोला जाता है, इंडस वैली सभ्यता बोला जाता है, आप लोगों को पता होगा। बेटा ये पहली एक विकसित सभ्यता थी, कहाँ की? एशिया की। और कौन-कौन से एरिया में ये सिंधु घाटी की सभ्यता फैली हुई थी? तो भारत में, पाकिस्तान में और अफगानिस्तान में। काफ़ी बड़ा एरिया इसका इन दिनों अब पाकिस्तान में भी है और कुछ एरिया अफगानिस्तान में भी है, कुछ एरिया इसका इंडिया में भी है। इसका जो समय है वो 5000 ईसा पूर्व यहाँ पर आप लोगों को बताया गया है। और इसको सिंधु घाटी की सभ्यता इसलिए बोलते हैं बेटा क्योंकि ये सिंधु नदी के किनारे बसी हुई सभ्यता थी। इस सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता बेटा हम इसलिए बोलते हैं क्योंकि जिसकी मतलब जैसे इस सभ्यता के जो अवशेष मिलने शुरू हुए थे, खुदाई होनी शुरू हुई थी, तो सबसे पहले इस सभ्यता के जो अवशेष मिले थे वो हड़प्पा नामक क्षेत्र से मिले थे। इस कारण से इस सभ्यता का नाम ही हड़प्पा सभ्यता पड़ गया। इसको ऋग्वेद में भी इस सभ्यता का जिक्र हमको मिलता है। ऋग्वेद में इसको हरिप्रिया के नाम से जाना जाता है। और बेटा अगर हम इसका सही समय देखेंगे तो इसके समय के ऊपर बहुत ज़्यादा, क्योंकि हमारी जो प्राचीन सभ्यताएं थीं या फिर बहुत दौर ऐसा था जिसको हम ऐतिहासिक दृष्टि से थोड़ा सा हम पीछे का मानते हैं। ऐतिहासिक और अर्ध ऐतिहासिक क्या होता है और प्रागैतिहासिक क्या होता है, ये तीन वर्ड है बेटा, प्रागैतिहासिक, ऐतिहासिक, अर्ध ऐतिहासिक। तो प्रागैतिहासिक मैंने आपको पहले बताया था, ऐतिहासिक समय से पूर्व का समय, यानी कि वो वाला समय जिसके बारे में हमें कुछ लिखित विवरण नहीं मिलता, जिसके बारे में सिर्फ हम अंदाज़ा लगाते हैं कि ये वाली चीज़ ऐसे हुई होगी और उस तरीके से हुई होगी, कोई लिखित साक्ष्य नहीं है।
अर्ध ऐतिहासिक मतलब जिसके अंदर हमें कुछ कुछ तो सबूत मिल जाते हैं, कुछ कुछ तो लिपिबद्ध चीज़ें मिल जाती हैं और कुछ कुछ को हम अनुमान लगा के एक कहानी की तरह जोड़ लेते हैं। और ऐतिहासिक बेटा हम उस चीज़ को कहते हैं जिसके पास हमारे, जिसके लिए हमारे पास पूर्ण साक्ष्य होते हैं, ठीक है, उसको हम ऐतिहासिक पीरियड में रखते हैं। तो प्रागैतिहासिक तो हम लोगों ने पढ़ लिया। अब सिंधु घाटी की जो सभ्यता है वो अर्ध ऐतिहासिक में है, मतलब इसको कुछ कुछ तो सबूत मिले हैं और कुछ कुछ को ऐसे कहानी दर कहानी जोड़ लिया गया है। और जो सबूत मिले हैं उसमें हम किनको महत्व दे सकते हैं, सबसे मेन जो हम महत्व दे सकते हैं यहाँ से मिली हुई मोहरों को, जिन मोहरों के आधार पर यहाँ पर व्यापार होता था, व्यवसाय चलता था। और ये बहुत ही ज़्यादा विकसित सभ्यता थी, धनाढ्य लोग बहुत ज़्यादा इस सभ्यता में रहते थे। काफ़ी ज़्यादा मुद्रा इसमें मिली है, मुद्रा से मतलब है मोहरें, काफ़ी ज़्यादा मोहरें यहाँ पर मिली हैं। व्यापारी गण थे इस सभ्यता के, अधिकतर लोग जो थे वो व्यापारी थे, वो व्यापार करते थे। और किन सभ्यताओं के साथ सिंधुवासी सभ्यता मतलब सिंधुवासी लोगों का व्यापार होता था, तो वो मेसोपोटामिया और मिस्र की सभ्यता के साथ ये लोग अपना व्यापार करते थे। अब जो इसका समय है, निर्विवाद तो कोई समय हो नहीं सकता क्योंकि ये अर्ध ऐतिहासिक है, लेकिन फिर भी जो सटीक समय है वो होता है इसका 2700 से लेकर के 1700 बीसी। बीसी का मतलब होता है ईसा पूर्व। अब आपको ईसा पूर्व और ईसा के बारे में जहाँ तक ये जानकारी होगी, नहीं तो मैं फिर से बता देती हूँ। जो जीरो टाइम पीरियड है उसको माना जाता है ईसा का जन्म तब हुआ था। उस जीरो टाइम पीरियड से अगर हम पहले चला जाते हैं तो वो हो जाता है ईसा पूर्व, यानी अभी तक ईसा का जन्म नहीं हुआ तो ईसा के जन्म से पूर्व का समय यानी कि बीसी, ठीक है। और ईसा के जन्म के बाद का समय उसको बोल देते हैं हम ईसवी, यानी कि ये जो सिंधु घाटी की सभ्यता थी वो ईसा के जन्म से 2700 वर्ष पहले की है, ठीक है। और 1700 वर्ष के आसपास इस सभ्यता का पतन हो गया। किस प्रकार हो गया, कैसे हो गया, उस पर भी विवाद है। लेकिन ये इसका जो चरम समय रहा है, मतलब जिस समय ये सभ्यता बहुत अच्छे से फली फूली, विकसित हुई, विकास किया, वो समय था 2500 से 1500 ईसा पूर्व। चरमोत्कर्ष मतलब इस सभ्यता का मतलब गोल्डन पीरियड, ठीक है बेटा। इसके बाद अब हम देख लेते हैं कि इसके जो क्षेत्र थे, तो बेटा बहुत सारे क्षेत्रों में ये सभ्यता फैली हुई है। आपको यहाँ पर आ, बुक में आपके एक नक्शा भी दिया हुआ है जिससे कि आपको पूरा मैप के जरिए इन लोगों ने बताया हुआ है कौन सी जगह कहाँ पर किस तरह से थी। इसके अलावा जो हम पढ़ते हैं इसके एरियाज़ को कि कौन-कौन से जो इसके फेमस नगर थे, क्षेत्र थे, तो वो चार क्षेत्र इसके बहुत बड़े नगरों में से आ जाते हैं। तो सबसे पहला तो हड़प्पा ही था जिसके अंदर सबसे पहले इसकी खुदाई हुई थी। सेकंड नंबर पे mohanjodaro, जिसके ऊपर एक मूवी भी बनी है, आप लोगों ने देखी भी होगी जहाँ तक है। दूसरा क्षेत्र था mohanjodaro. तीसरा है चहुंदड़ो और चौथा है लोथल। ये चार प्रमुख नगर थे, ठीक है। हड़प्पा में खुदाई हुई थी। mohanjodaro में एक ऐसा, एक mohanjodaro एक ऐसी जगह है जहाँ पर भारी मात्रा में नरसंहार हुआ था, या माना जा सकता है कि वहाँ पर बहुत बड़ा युद्ध हुआ था, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे अवशेष मिले हैं हड्डियों के, है ना, कि मतलब ढेर के ढेर लगे पड़े थे, इतने ज़्यादा अवशेष mohanjodaro से मिले हैं। तो इस, इस mohanjodaro नगर को ऐसे मृतकों का टीला भी जो वैज्ञानिक लोग थे उन लोगों ने इसको, इतिहासकारों ने नाम दिया। चहुंदड़ो जो जगह है वहाँ पर जो है चूड़ियाँ मिली हैं, कांच की चूड़ियाँ चहुंदड़ो में। इसका मतलब है कि उन लोगों के पास एक कारखाना भी था जहाँ पर वो चूड़ियाँ बनाते थे। लोथल एक बहुत बड़ा व्यापारिक केंद्र था, वो एक बंदरगाह था गुजरात में, गुजरात में समुद्र के पास, जहाँ से उनका जो व्यापार का सामान एक सभ्यता से दूसरी सभ्यता और दूसरी सभ्यता से इस सभ्यता तक आता था। इसके अलावा कालीबंगा, कालीबंगा राजस्थान में है एक जगह जहाँ पर खेती बाड़ी की जाती थी, ठीक है, वहाँ पर हल मिले हैं। इसका मतलब है कि वहाँ पर जो सिंधुवासी थे वो खेती करते थे। इसके अलावा बहुत सी जगह है जैसे रंगपुर है, धोलावीरा भी गुजरात में है, राखीगढ़ी भी और बनावली हरियाणा में है, रोपड़ पंजाब में है। कालीबंगन के बारे में मैंने अभी बता ही दिया, बलाथर आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश में है। तो ये सारी जगह हैं जो जहाँ पर हमें हड़प्पा सभ्यता के अवशेष मिले हैं, इन जगह से कुछ ना कुछ मिला है। अब जो बहुत ज़्यादा चीज़ें जैसे हड़प्पा सभ्यता से हमें मिली हैं, तो एक तो मैंने आपको बता दिया कि मोहरें मिली हैं। मोहरों के अलावा बेटा यहाँ पर कांस्य और मृण मूर्तियाँ, कांस्य मतलब कांस्य धातु से बनी हुई कुछ मूर्तियाँ और मृण मूर्तियाँ यानी मिट्टी से बनी हुई मृण मूर्तियाँ, तो ये बहुत ज़्यादा मात्रा में मिली हैं। तीसरा है यहाँ पर बर्तन। अच्छा बेटा, बर्तन को ही यहाँ पर मृदभांड बोला गया है, यानी कि मिट्टी के बर्तन, ठीक है। और ये जो बर्तन होते थे बेटा, ये तीन प्रकार के बर्तन सिंधु सिंधुवासी प्रयोग में लाते थे। एक होता था कि उन्होंने मिट्टी का बर्तन बना लिया और उसको प्लेन लाल रंग से कवर कर दिया, मतलब उसको पॉलिश कर दी लाल रंग से। एक होता था कि लाल रंग से पॉलिश करने के बाद उस पर काले रंग से ड्राइंग बना दिया।
या कुछ चित्रकारी बना दी। तीसरे तरह के बर्तन होते थे कि काले रंग से उस बर्तन को ऐसे पूरा पॉलिश कर दिया और उसके ऊपर लाल रंग से ड्राइंग बना दी। इस तरह के जो बर्तन हैं वो बहुत कम मात्रा में मिले हैं। तो तीन तरह के बर्तन यहाँ पर मिले हैं। इसके अलावा इन लोगों ने अलग से कोई चित्र नहीं बनाया है। जैसे प्रागैतिहासिक काल में हम देखते हैं कि आदि मानव ने या मनुष्य ने दीवारों पर चित्र बनाए हैं, उसने कोई मूर्ति नहीं बनाई है, उसे कोई मूर्ति बनाने का ज्ञान नहीं था। ठीक है, उसने ना कोई पत्थर से मूर्ति बनाई है, ना उसने कोई मिट्टी से मूर्ति बनाई है। लेकिन जो सिंधुवासी थे इन्होंने मूर्तियाँ बनाई हैं, इन्होंने अलग से कोई चित्र नहीं बनाया है। कोई चित्रकारी के अवशेष हमें यहाँ से नहीं मिलते। अगर थोड़ी बहुत चित्रकारी हमें यहाँ पर मिलती है तो वो या तो इनकी मोहरों में मिलती है जो कि रिलीफ पेंटिंग हो जाती है एक तरह से, या फिर जो इन्होंने बर्तनों में कारीगरी करी है वो मिलती है। इसके अलावा बस और मूर्तियाँ हमें मिलती हैं। यानी कि कला के लिए हमें यहाँ पर सिर्फ कितनी चीज़ें मिलती हैं, एक तो इनके द्वारा बनाए गए चित्रित मृदभांड यानी मिट्टी के बर्तन, मिट्टी की मूर्तियाँ, कांसे की मूर्तियाँ और मोहरें। ठीक है बेटा, सिंधुवासी जो है वो लिखना पढ़ना जानते थे, वो व्यापार करते थे, उनकी अपनी एक लिपि है और इनकी लिपि को बोला जाता था चित्रमय लिपि। ठीक है, चित्रमय या आ, एक चित्रलिपि, चित्रलिपि या चित्रमय लिपि इसको बोला जाता था। और ये जो लिपि है वो उर्दू की तरह, यानी कि दाएं से बाएं की तरफ, अभी हम जो लिखते हैं वो बाएं से दाएं की तरफ हमारी वर्डिंग चलती है, लेकिन उर्दू में क्या होता है कि दाएं से दाएं से बाएं की तरफ, सीधे हाथ से उल्टे हाथ की तरफ को लिखना शुरू करते हैं। इसी तरह से सिंधुवासी सिंधुवासी की जो लिपि थी जिसको हम चित्रमय या चित्रलिपि बोल देते हैं, वो लिखी जाती थी और इस लिपि को आज तक पढ़ा नहीं गया है। ठीक है, लिखा मतलब लिपि मिली ज़रूर है सिंधुवासियों ने जो लिपि लिखी है, लेकिन उसको अभी तक किसी ने समझा नहीं है, उन संकेतों को, उन प्रतीकों को नहीं पढ़ा गया है। तो उन्होंने क्या लिखा है इसके बारे में कोई जानकारी नहीं मिल, मिलती, सिर्फ अंदाज़ा ही लगाया जाता है। यहाँ पर आपको जो चित्र दिख रहा है, ये जो चित्र है वो mohanjodaro एक नगर है, उसकी नगर योजना, मतलब mohanjodaro एक बहुत बड़ा मतलब इन लोगों का नगर था। जैसे आज के टाइम पे हम कहेंगे ना कि आ, मतलब इंडिया में कौन सा राज्य या सिटी ज़्यादा फेमस है, तो हम जैसे नाम लेंगे कि हाँ भाई दिल्ली है, चंडीगढ़ है, है ना, गुजरात है। तो इसी तरह से जो सिंधुवासी नगर थे उसके अंदर बहुत ही ज़्यादा फेमस था, हड़प्पा फेमस था, mohanjodaro फेमस था। और ये दोनों ही नगर इन दिनों कहाँ पर हैं? पाकिस्तान में, पश्चिमी पाकिस्तान में। ठीक है, इंडिया में नहीं है ना mohanjodaro और ना हड़प्पा।
तो लेकिन अब देखो हम कैसे कह सकते हैं कि भाई जो वहाँ की सिविलाइजेशन थी वो बहुत ही ज़्यादा मतलब ऐसे पढ़ी लिखी थी या मतलब ऐसे सभ्य थी, तो इसका पता चलता है उनके द्वारा बनाए गए मकानों से। अगर वहाँ पर देखा जाए तो आज के टाइम पे जो हमारे यहाँ पर चाहे वो कोई भी आ, मतलब बड़ी से बड़ी सिटी है, वहाँ पर जो भी मकान बनाए गए हैं उन मकानों को कहीं ना कहीं से किसी ने अपने गली के आगे अपना थोड़ा बड़ा छज्जा निकाल दिया है या उसका चबूतरे को आगे तक बढ़ा दिया है, मतलब वो एक सीध में नहीं है, गली आपको घूमी हुई दिख जाएगी, कर्व है गलियों में अलग अलग। लेकिन सिंधु वासियों ने जो अपने घर मकान बनाए थे तो उसके लिए उनकी रोड बिल्कुल सीधी थी, जो कि नब्बे डिग्री पर मिलती थी। एक रोड बिल्कुल सीधे जा रही है, आगे कोई रोड उसको अगर मिलेगी तो वो टी पॉइंट पे नब्बे डिग्री पर मिलेगी। इसके अलावा हर मकान के दोनों तरफ गलियां होती थीं, यानी कि अभी आजकल मकान कैसे बने होते हैं, जो हमारे मकान के पीछे वाली दीवार है उसके साथ दूसरे वाले मकान की दीवार जुड़ी होती है और उसका मुंह दूसरी दिशा में होता है और हमारे घर का जो मेन गेट है वो दूसरे दिशा में होता है। लेकिन वहाँ पर ऐसे दो मकानों की दीवारें आपस में टच नहीं होती थी, क्योंकि उन मकान के दोनों तरफ दरवाजे होते थे, दोनों तरफ गलियाँ होती थी। जो उनका मुख्य द्वार है वो पतली गली में होता था, यानी कि नौ फुट की जो गली होती थी वहाँ पर होता था। और जो उनका दूसरा राजमार्ग है वो तैंतीस फीट का होता था, वहाँ पर उनका सेकेंडरी गेट होता था। ठीक है, तो इस तरह की कुछ व्यवस्था वहाँ पर थी। हर घर में जो है स्नानागार की व्यवस्था थी, हर घर में एक स्नानागार मतलब कि बाथरूम मिलता था। इस तरह की व्यवस्था उस समय के सिविलाइजेशन में भी देखने मिलती थी। इस कारण हम कहते हैं कि भाई जो सिंधु घाटी सभ्यता थी वो बहुत ही ज़्यादा सिविलाइज थी। ये जो आपको दिख रहा है ये स्नानागार दिख रहा है, जिसको हम बोल देते हैं विशाल स्नानागार। भाई कहाँ से मिला है तो mohanjodaro से मिला है। इसके दोनों तरफ सीढ़ियाँ बनी हुई हैं और बीच में ऐसे जल भरा होता था जहाँ पर सामूहिक स्नान किया जाता था। ये कुछ आभूषण, अच्छा ये चीज़ हमारे दिमाग से निकल गई थी कि हमको आभूषण भी बहुत ज़्यादा मात्रा में सिंधु घाटी सभ्यता से मिले हैं। और ये जो आभूषण हैं वो तांबे के, कांसे के, सोने के बने हुए थे, ठीक है, जिसको स्त्री और पुरुष दोनों धारण करते थे। धनाढ्य सभ्यता थी, सभी के पास अच्छा पैसा हुआ करता था। ये एक हाँ, mohanjodaro से मिली है, जिसको हम ऐसे ना पुजारी पुजारी की मूर्ति वहाँ पे उन दिनों बोलते थे। तो ये है पुजारी राजा, जो कि टेराकोटा, टेराकोटा बेटा मिट्टी को बोलते हैं ना, टेराकोटा मिट्टी से बना हुआ था। और त्रिफूलिया डिज़ाइन वाला बाबा भी इसको बोला जाता है, क्योंकि इन्होंने जो ये शॉल अपने कंधे पर लपेटी हुई है, इस पर त्रिफूल मतलब फूल बने हुए हैं जिनके अंदर तीन पत्तियां हैं। इसके अलावा इनकी जो दाढ़ी है वो कटी हुई है, संवरी हुई है, ऐसे लग रहा है जैसे इन्होंने कंघे से अपनी दाढ़ी के बालों को संवारा हुआ है।
अच्छा, अब तुम्हारे सिलेबस में कुछ ऐसे ना सिंधु घाटी सभ्यता से जो हमें मूर्तियाँ या मोहरें या जो भी चीज़ मिली हैं उसके बारे में डिटेलिंग करनी है। तो ये बहुत ही ज़्यादा फेमस मूर्ति है नर्तकी की, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट मूर्ति है बेटा। इस पे मैं पक्का कह सकती हूँ कि हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आपका इस मूर्ति के पे पूछा जा सकता है सिंधु सभ्यता में। तो बेटा ये कांस्य धातु की एक मूर्ति है, या कह सकते हैं कि ये सबसे पहली मूर्ति है। इससे पहले कोई मूर्ति मिली ही नहीं है जिसका हम धातु की तो कोई मिली ही नहीं है, है ना, जिसके बारे में हमने कभी अध्ययन किया हो। कहाँ पर? हमारे यहाँ इंडिया में। तो ये धातु की मूर्ति है, कांस्य धातु से बनी हुई है। जो इसका फेस है, लेडी का जो फेस है वो सुंदर नहीं है, मतलब बहुत अच्छे तरीके से फिनिशिंग नहीं दी गई है। इसके अलावा जो ये लेडी है, इसके जो हाथ हैं, अगर आप इसके हाथों को देखोगे तो ये इसके शरीर को देखते हुए बहुत ज़्यादा बड़े हैं, यानी कि अनुपातहीन है, शरीर छोटा है और हाथ लंबे हैं। और जो मूर्ति है उसको वस्त्र नहीं पहनाए गए हैं, इसका मतलब उस समय वस्त्रों का उतना प्रावधान या तो होता नहीं होगा या मूर्ति को नहीं पहनाए गए होंगे। तो ये हाथों में जो है इसके चूड़ियाँ हैं, तो दोनों हाथों में इसने चूड़ियाँ पहने हुए हैं और एक में कोहनी के ऊपर तक भी है और दूसरे हाथ में ऐसे कम मात्रा में इसने चूड़ियाँ पहनी हुई हैं। जिस हाथ में इसने चूड़ियाँ पहनी हुई हैं, यानी कि उल्टे हाथ में इसके एक कटोरा भी है, एक पात्र भी है। जिस तरह से ये जो मूर्ति है ये खड़ी हुई है, उसका एक पैर जो है वो नहीं है और जो दूसरा पैर है वो सांचे में है। तो ऐसा लग रहा है जैसे कि इसका ये वाला जो पैर है वो खंडित हो गया है, है ना, टूट गया है। और जिस तरह से ये खड़ी है ऐसा लगता है जैसे ये या तो नृत्य कर रही थी कोई लेडी और नृत्य करने के बाद रुक गई है और इसके हाथ में जो कटोरा है यानी कि जो पात्र है उसके अंदर जो इसने नृत्य किया है उसके लिए ये एक तरह से भिक्षा पात्र समझ लीजिए इसको, ठीक है। तो इस तरह का कुछ अंकन जो है यहाँ पर इस मूर्ति में हमको देखने मिल जाता है। बाल जो हैं उसके वो जूड़े की शेप में बंधे हुए हैं, मोटी नाक है और गले में उसने एक कुछ हार तरह का पहना हुआ है। ये आपका नृत्य की चित्र मिला कहाँ से है बेटा? तो mohanjodaro से मिला है। और mohanjodaro इन दिनों कहाँ पर है? पाकिस्तान में। कांस्य धातु का है, पच्चीस सौ ईसा पूर्व का समय है और इस मूर्ति का जो आकार है वो है दस पॉइंट पाँच मल्टीप्लाई पाँच पॉइंट टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, यानी कि इसकी जो लंबाई है वो दस पॉइंट पाँच है और जो इसकी चौड़ाई है वो पाँच सेंटीमीटर है और जो इस मूर्ति की मोटाई है वो टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर है।
और कौन इसका मूर्तिकार है उसके बारे में कोई जानकारी नहीं मिलती, कहाँ रखा हुआ है, तो ये राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में रखी हुई है। अगर कभी आप लोगों का राष्ट्रीय संग्रहालय जाना हो तो आप वहाँ पर इस मूर्ति को देख सकते हैं। चार इंच की ये मूर्ति है करीब, जिसको नृत्यांगना या नर्तकी या डांसिंग गर्ल के नाम से जाना जाता है। सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि ये कांस्य धातु की बनी हुई है, इसको आप याद कर लीजिए। जो हमने चित्र में देखा था बिल्कुल सेम वही चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है। लुभावने लुभावने अंदाज में खड़ी हुई है, बाल जूड़ों की तरफ बंधे हुए हैं, चूड़ियाँ बाएं हाथ में हैं, ऊपर तक है, दाहिने हाथ में कंगन है, बाजूबंद है, तीन कोड़ियों से बना हुआ हार उसके गले में है, दाहिना हाथ कूल्हे पर है, नीचे लटके हुए हाथ में कटोरा है, आंखें बड़ी हैं, झुकी हुई हैं, नाक चपटी और मोटी है, आंतरिक भाव इसके चेहरे को देखने से स्पष्ट होते हैं इसके। और लोग इस मूर्ति शिल्प से पता चलता है कि इस समय यानी सिंधुवासी लोगों को धातु विज्ञान या पिघली धातुओं को आकार में ढालने की कला का ज्ञान था। यानी कि, और इस वाली कला को क्या बोलते हैं, मधुशिष्ट शैली। जब हम किसी को आरती को हमने मोम रूप में आकार दिया और उसके ऊपर धातु को डाल दिया, पिघला दिया, तो वो चीज़ कहलाती है मधुशिष्ट शैली। अब जो सेकंड आप लोगों के सिलेबस में है वो है बेटा पुरुष धड़। आपके सामने ये चित्र है, देख लीजिए। इसका जो ये फेस और ये दोनों कंधे हैं, यहाँ पे ना कुछ इस तरह से है कि जैसे मतलब यहाँ पर कुछ जुड़ जाएगा, है ना, मतलब कोई होल है जैसे अटक जाएगा। आजकल ऐसे प्लास्टिक के कुछ खिलौने आते हैं ना जिसके हाथ ऐसे निकाल लो फिर वो उसके अंदर फिक्स हो जाते हैं, तो कुछ इस तरह का इस मूर्ति शिल्प में हमें यहाँ पर देखने मिलता है। और ये मूर्ति शिल्प देखते हैं तो ये सिर्फ जांघों तक का मूर्ति शिल्प है। और इस तरह के मूर्ति शिल्प को क्या बोलते हैं, धड़। जो कमर से ऊपर तक का हिस्सा होता है उसको धड़ बोलते हैं, ठीक है। और धड़ क्योंकि इसके ऊपर फेस नहीं है, अगर इसके ऊपर फेस होता तो इस मूर्ति को हम कबंध मूर्ति बोलते हैं ना, क्योंकि उसके अंदर फेस भी हो जाता। तो ये एक नग्न पुरुष की मूर्ति है, इसको भी वस्त्र नहीं पहनाए गए हैं। और ये मिली है हड़प्पा से, जो कि वो भी पाकिस्तान में है। चूना पत्थर से ये मूर्ति शिल्प बनी है, इसका आकार यहाँ पर आपको दिया गया है। मूर्तिकार के बारे में कोई जानकारी नहीं है। इस मूर्ति शिल्प को भी आप राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में देख सकते हैं। और इसका भी समय कांस्य धातु से प्राप्त जो मूर्ति है नर्तकी, उसी के समान यानी कि लगभग ढाई हज़ार ईसा पूर्व का है। अब इस मूर्ति के बारे में हम देख लेते हैं। तो ये हमने देख ही लिया है ऊपर से भी। तो पुरुष धड़ है, लाल चूना पत्थर से बनी हुई है। गर्दन और कंधों पर क्रमशः सिर व हाथों को जोड़ने के लिए विशेष गड्ढे और छिद्र बने हुए हैं। कंधों को और गर्दन को तपा करके मजबूती प्रदान की गई है। पेट में थोड़ा उभार है। मूर्ति से प्रतीत होता है कि ये लोग गतिशील अंदाज में जो है हाथ पैरों को बनाने की कला में माहिर थे।
तीसरी मूर्ति शिल्प जो आप लोग यहाँ पर देखेंगे वो है मातृदेवी। मातृदेवी की बहुत सारी मूर्तियाँ यहाँ पर मिली हैं। तो ये जो दो मूर्ति आपको दिखाई गई हैं दोनों अलग अलग मूर्तियाँ हैं और दोनों मूर्तियों को नाम दिया गया है मातृदेवी। इसी तरह की और भी मूर्ति मिल जाएंगी, जैसे कि अब आप समझ लो ना, हमारे अब हम ही यहाँ पर गणेश जी की मूर्ति अगर देखें तो कितने तरह की, लाखों तरह की गणेश मूर्तियाँ मिल जाएंगी, लेकिन उनका नाम तो गणेश मूर्ति ही रहेगा। तो इसी तरह से बहुत सारी मातृदेवी मूर्तियाँ हड़प्पा में मिली हैं, लेकिन नाम तो मातृदेवी ही रहेगा, मृण मूर्ति ही रहेगा। तो ये मातृदेवी की मूर्ति है जो कि मिट्टी से बनी हुई है। दोनों आकृतियों को आप देख लीजिए, एक महिला है, ठीक है, सर पे बहुत बड़ा सा मुकुट है, चेहरे चेहरे पर आँख नाक तो इन्होंने वैसे ही बनाए हैं, कोई भी मतलब ऐसे सुंदर बनाने का प्रयास नहीं किया है। आधी कोई किसी का, क्योंकि बहुत पुरानी है तो जैसे अब इस मूर्ति का एक हाथ नहीं है, दूसरा हाथ भी कलाई के नीचे से नहीं है, पैर अंदर हैं। ये तो सिर्फ आवक्ष मूर्ति ही है जो मातृदेवी mohanjodaro आपको यहाँ पर दिखाई गई है। अब ये दोनों मूर्तियाँ mohanjodaro पाकिस्तान से मिली हैं, आँख में तपा करके बनाई गई हैं, टेराकोटा मिट्टी से बनी हुई हैं। आकार इन लोगों का जो भी यहाँ पर दिया गया है पच्चीस सौ ईसा पूर्व की हैं। मूर्तिकार के बारे में तो कोई जानकारी है ही नहीं कि कौन तो उस समय मूर्तिकार था, कौन चित्रकार था, कोई राजा था, कौन महाराज था, इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। क्यों? क्योंकि इनकी लिपि भी नहीं पढ़ी गई है अभी तक। अब इसके बारे में क्या है कि बहुत सी मृण मूर्तियाँ यहाँ से प्राप्त हुई हैं। सभी मृण मूर्तियाँ टेराकोटा की हैं जिनको आग में तपा करके मधुशिष्ट शैली से बनाया गया है। दो मूर्तियाँ दिखाई गई हैं जिसमें कुछ समानता कुछ समानताएं हैं और कुछ असमानताएं हैं, लेकिन आपको जो मूर्ति पढ़नी है वो ये वाली पढ़नी है। कौन सी वाली? मतलब आप दोनों मूर्तियों का विवरण नहीं दोगे, आप सिर्फ जो पहली मूर्ति है यानी कि जो अवक्ष मूर्ति है, कबंध मूर्ति है, आप उसी का विवरण दोगे। तो इस स्त्री की जो आकृति है उसके जो वक्ष हैं वो उसके ऊपर हाल हार झूलते हुए दिखाया गया है। कमर के निचले भाग में वस्त्र पहने हुए हैं, उसने कमरबंद पहना हुआ है, पंखानुमा मुकुट उसके उसने अपने सर पर धारण किया हुआ है। इसके अलावा उसकी छोटी छोटी गोल आंखें हैं, नुकीली नाक है और चेहरा जो है वो अशोभनीय है, सुंदर नहीं है। अच्छा बेटा, ये एक एक श्रृंगी शांड एक मूर्ति शिल्प है जिसको हम यूनिकॉर्न बुल बोलते हैं और ये यूनिकॉर्न बुल अब आपके सिलेबस में नहीं है, तो यूनिकॉर्न बुल हम नहीं पढ़ेंगे। और इसके बाद ये एक है चित्रित मृदभांड। चित्रित मृदभांड भी बेटा आपके सिलेबस में नहीं है, ठीक है। तो हम इन दोनों जो मोहरे हैं और जो जा, जार है इसके बारे में हम नहीं पढ़ेंगे। तो अभी हमने सिर्फ इसके अंदर पढ़ा है हमारे तीन मूर्ति शिल्पों को, एक तो मृण मूर्ति वाला और एक ये जो योग पुरुष धड़ है और एक ये mohanjodaro की नर्तकी। इसके अलावा थोड़ा सा हमने इस पुजारी राजा को भी पढ़ा है जिसकी दाढ़ी थोड़ी कटी संवरी है। तो आशा करती हूँ बेटा जो वीडियो है वो आपको समझ आ गया होगा, चैप्टर भी आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है, पढ़ाने का तरीका कैसा लगा है, आपको क्या समझ आया है वो मुझे ज़रूर बताना। वीडियो बेटा अगर आपको मेरी अच्छी लगी है, मेरी वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। चैनल अभी तक अगर बेटा आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।